हेलो, नमस्कार, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं tata की इस माइक्रो SUV Tata Punch के कुछ पॉजिटिव नेगेटिव जो as a consumer, not consumer, as a customer आपको फील होंगे या फिर पता होने चाहिए अगर आप इस गाड़ी को परचेज़ करने वाले हो, अगर आप इस गाड़ी को ख़रीदने का प्लान बना रहे हो, या फिर आपके पास ऑलरेडी गाड़ी है तो आप मेरी बात से रिलेट कर पाओगे। तो आज का जो कंटेंट होने वाला है वो है tata Punch के कुछ Positives और कुछ Negatives जो कि एक ग्राउंड रियलिटी है इस कार की, और एज अ ड्राइवर और एज अ ओनर और as a new customer also आपको पता होनी चाहिए, या फिर आप खरीदने जा रहे हैं तो उससे पहले ही आपको पता होनी चाहिए कि हाँ भाई ये इसके कुछ कमियां हैं एंड ये आपके हेल्प करेगी डिसीजन लेने में। सो बिना किसी समय की देरी करते हुए फटाफट स्टार्ट करते हैं। सो, अगर मैं Positives की बात करूं तो मैं पहले आपको कुछ आठ दस पॉजिटिव बता देता हूं, फिर सात आठ नेगेटिव जो मेरे अकॉर्डिंग इस गाड़ी में है, जो कि आ, मतलब एज अ कस्टमर आपको महसूस होते हैं और मैं एज अ ओनर यूज़र इसको महसूस करता हूँ। तो सबसे पहले मैं कुछ Positives की बात करता हूँ, शुरुआत अच्छे से ही करते हैं। एंड ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, मैं आपको बहुत ऑनेस्टली बताने वाला हूँ कि मुझे क्या फील होता है इसका पॉजिटिव नेगेटिव। सो, सबसे पहला पॉजिटिव इस गाड़ी का जो आपको सबसे ज़्यादा uh, इस गाड़ी को अपील करेगा या फिर शायद सबसे ज़्यादा बड़ा रीज़न हो कि बजट प्राइस में जो इस गाड़ी का डिज़ाइन एंड लुक है। देखो गाड़ी के डिज़ाइन एंड लुक की, की मैं बात करूं तो no doubt Tata Punch looks far far better in road presence comparable to other rivals. और इसका जो लुक है स्पेशली फ्रॉम फ्रंट ये बहुत ज़्यादा मस्कुलर है, गाड़ी बहुत सुंदर लगती है रोड पर चलती हुई। और अगर आप इसको सही एसेसरीज़ के साथ मार्केट में प्रेजेंट करोगे या रोड पे चलाओगे तो कोई भी नहीं कहेगा भाई ये एक बेस मॉडल की गाड़ी है या फिर वो है। आपको बस कस्टमाइजेशन मॉडिफिकेशन आना चाहिए। गाड़ी का जो लुक्स है, गाड़ी के जो डिज़ाइन है, जो डिज़ाइन लैंग्वेज है या इवन जो प्लेटफॉर्म है गाड़ी का, वो बहुत बहुत सही है और गाड़ी फार फार बहुत अच्छी लगती है रोड प्रेजेंस पे, स्पेशली अगर आप सही एसेसरीज लगा दो। एसेसरीज से मेरा मतलब ये है गाड़ी में रूफ रेल, पीछे के और आगे के स्किड प्लेट्स, अगर फॉग लैंप है तो क्रोम गार्निश और रूफ रेल्स, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। और एक स्पॉइलर गाड़ी के लुक्स को एनहांस करने में, जो कि आपने मेरी गाड़ी में देखा होगा, नहीं देखा तो वॉक अराउंड में जाके देख सकते हो, आपको चैनल में ही वो वीडियो मिल जाएगी। तो सबसे पहला पॉजिटिव डिज़ाइन एंड लुक्स गाड़ी का। सेकंड पॉजिटिव की बात करूं तो जो इसका सेकंड पॉजिटिव मुझे लगता है वो है इसकी बेस मॉडल की प्राइसिंग। जब गाड़ी इनिशियली लॉन्च हुई थी तो five lakh eighty seven thousand की इसकी प्राइस थी और फाइव लाख एटी थाउजेंड में आपको एक ऐसी गाड़ी मिलना जो कि लुक में बहुत अच्छी है स्पेशली द प्राइसिंग जहाँ पर एक हैचबैक नहीं मिलती, वहाँ पर आपको एक प्रॉपर माइक्रो SUV मिल रही है, जिसका ग्राउंड क्लियरेंस उतना ही है जितना कि स्कॉर्पियो एन का है। येस उसमें भी वन एटी सेवन का ग्राउंड क्लियरेंस है, इस गाड़ी में भी वन एटी सेवन मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस है। एंड प्राइसिंग के मामले में tata Punch बहुत अच्छी है। अब वो प्राइस हाइक हो गए, अलग बात है, और वो हर मैन्युफैक्चर करता है तो हम किसी एक को टारगेट नहीं कर सकते। बट यस 5.99 की प्राइस में भी अब भी बेस मॉडल के मामले में अगर मैं इसको स्टार्ट करूँ टॉप मॉडल हटा देते हैं क्रिएटिव मॉडल को हटा लो। मैं सिर्फ़ अकम्प्लिश तक बात करूँगा या फिर max to max Accomplished diesel की बात करूँगा, जो कि आठ लाख अस्सी हज़ार ऑन रोड है। उसमें ये गाड़ी जो फीचर्स ऑफ़र करती है और जिस सेगमेंट पे ये बनी है, जो सेफ्टी के साथ ये आती है, वो ही सफिशिएंट इनफ है जस्टिफाई करने के लिए। अगर हर चीज़ को हटा लो, आप बेस मॉडल पे भी जाओ तो वहाँ पर भी आपको ये गाड़ी ईजिली ईजिली पाँच लाख निन्यानवे हज़ार यानी कि छः लाख साठ हज़ार पैंसठ हज़ार में ऑन रोड मिल जाती है बेस मॉडल। तो बहुत अच्छी डील है। प्राइसिंग के मामले में I think Tata Punch looks far better far good. Second top end model को हटा लो क्रिएटिव एक अलग चीज़ है बट अकम्प्लिश अकम्प्लिश डजल तक प्राइसिंग इसकी काफ़ी सही है। थर्ड जो मैंने इसको एज अ ओनर महसूस करा है इसका पॉजिटिव वो है इस गाड़ी की राइड कंफर्टेबिलिटी गाड़ी राइड कंफर्टेबिलिटी में लॉन्ग डिस्टेंस राइड में सीट कंफर्ट्स में स्पेशली ये जो स्कूप्ड आउट सीट्स हैं इसकी दोनों साइड में, आप ये देख रहे हैं यहाँ पर। ये स्कूप्ड आउट सीटों में गाड़ी जो है वो फार फार सपोर्ट करती है और अंडर थाई सपोर्ट भी अगर आप गाड़ी का देखो तो बहुत सही है एंड ट्रस्ट मी ये बहुत अच्छा एक कंफर्ट देती है गाड़ी को अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस पर जाते हैं। आप देखते हो मेरी वीडियो जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, बात जानते हैं, मैं कितनी उत्तराखंड की ट्रिप करता रहता हूँ और अभी फिर से जाने वाला दो दिन बाद तो मुझे ये चीज़ पता है और बहुत ईजिली मैं इस बात को बोल सकता हूँ कि seat comfortability long distance ride ले लो गाड़ी की या अंडर थाई सपोर्ट ले लो या फिर जो सीट को इन्होंने डिज़ाइन किया है, जो स्कूप्ड आउट सीटें हैं, गाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्म करती है एंड एज सच आपको कोई इशू नहीं आएगा when it comes to this ride comfortability, ride dynamics and everything. It's far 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 good and it's a very good positive of, of this Tata Punch. चौथा जो इसका प्रो होगा या चौथा जो सबसे बड़ा पॉजिटिव होगा इस गाड़ी का वो यही होगा कि गाड़ी की जो है फाइव स्टार की सेफ्टी गाड़ी लेके आती है और यकीन मानिए पाँच लाख निन्यानवे हज़ार में ये अब तक की सबसे सेफेस्ट कार है जो किसी भी ब्रांड ने लॉन्च की है, चाहे वो इंडियन हो या आउटसाइड का ब्रांड हो। और पाँच लाख निन्यानवे हज़ार में पाँच स्टार की सेफ्टी मिलना ही बहुत बड़ी यूएसपी है इस गाड़ी की, ठीक है। सेफेस्ट गाड़ी को लोग सेफ्टी ना एक बहुत छोटा मेजर मानते थे, बट thanks to tata कि उन्होंने बताया भी सेफ्टी भी सब कुछ है। और आज के टाइम पे जो हमारे कंज्यूमर्स हैं, इंडियन बायर्स हैं, अब वो सेफ्टी को एक पैरामीटर जज करते हैं गाड़ी को लेने से पहले। So hats off on this. And ये गाड़ी जिस प्राइस पे है उस प्राइस पे कोई भी सेफेस्ट गाड़ी नहीं है। फोर स्टार रेटेड गाड़ी आपको मिल जाएगी, बट ये फाइव स्टार रेटेड गाड़ी है। So that's something really really great and we should be proud of it.
इसके बाद आ, मैं आपको एक और पॉजिटिव बताऊँ जो कि इसका पाँचों पॉजिटिव है, वो है इस गाड़ी में वॉइस कमांड का होना। देखो गाड़ी में वॉइस कमांड से मेरा मतलब क्या है, अगर आप आ, गाड़ी चला रहे हो, गलती से आपका जो डोर है वो खुला रह गया तो गाड़ी नोटिफाई करेगी वॉइस कमांड में जो अच्छी खासी लाउड होती है कि passenger door open, driver side door open या फिर rear right side door open. अगर आपका जो हैंड ब्रेक है ये लगा रह गया और आप गाड़ी चला रहे हो, फिर भी गाड़ी आपको नोटिफाई करेगी कि रिलीज पार्किंग ब्रेक, ठीक है। सो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको समझना होगा। एज अ न्यू ड्राइवर कितनी ज़्यादा काम आती है ये चीज़ मुझे पता है, और ये एक सेफ्टी फीचर की तरह भी काम करता है कि यार चलो आप गाड़ी चला रहे हो, छोटे बच्चे ने पीछे का गेट खोल दिया, ठीक है, और आपको नहीं पता तो आपने एमआईडी में देख लिया, अंडरस्टैंड, बट स्टिल गाड़ी आपको चीज़ अपने हिसाब से बता रही है, सेंस करके बता रही है, और आप इंस्टेंटली गाड़ी कोने में रोक के आराम से इस चीज़ को कर सकते हो बंद। देखो मैं मानता हूँ ये हर चीज़ हर वेरिएंट में अवेलेबल नहीं है, ये कंप्लीट से मिलती है, एडवेंचर से मिलती है, बट उसका होना ही बहुत बड़ी बात है बिकॉज काफ़ी गाड़ियों में ये चीज़ भी नहीं मिलती। और ये एक वैल्यू एडिशन भी करती है, गाड़ी को इनसाइड कैबिन में भी बहुत स्मार्ट फील करवाती है, एंड साथ ही साथ में सेफ्टी भी पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें बहुत ऊपर हो जाती हैं। और ये बहुत प्रैक्टिकल है, बहुत यूजफुल है एज अ न्यू ड्राइवर भी और एज अ ड्राइवर भी। स्पेशली जो मैंने आपको सिनेरियो बताया कि बच्चे पीछे का गेट खोल दे रहे हैं या फिर आपसे खुला रह गया, ठीक है, आपकी डिग्गी ओपन हो गई है, तो हर चीज़ के लिए नोटिफाई करेगी। और ये इट्स अ ग्रेट थिंग, ये बहुत अच्छी चीज़ है। बहुत कम tata Punch की वीडियो में इसको बताया जाता है, but I love this feature and thanks to Tata कि उन्होंने ये चीज़ डाली है। अगला मैं अगर आपको उसका पॉजिटिव बताऊं तो ऑफकोर्स बेस मॉडल से ही दो ड्राइविंग मोड का होना। पाँच लाख निन्यानवे हज़ार या छः लाख पचास हज़ार में ड्राइविंग मोड से भूल जाओ, कुछ नहीं मिलता, but still they have two driving modes. दोनों का काम क्या है वो एक अलग वीडियो है। अगर आपको इको और सिटी मोड के बारे में जानना है तो आप मेरी एक वीडियो में चले जाइए, आपको आराम से मिल जाएगा। एक पूरी सेपरेट वीडियो है इको और सिटी मोड का, ठीक है। बट इन दो मोड्स का होना इस प्राइसिंग पे, और दोनों अपनी तरीके से बढ़िया हैं, एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो ऑफर ही करते हैं। सो स्टिल ये भी एक पॉजिटिव में ही काउंट होगा, तो मैंने इसको सेक्शन को भी पॉजिटिव में डाला है, having two driving modes at this price point. With that note एक और चीज़ ऐड हो जाती है इसी के पीछे, वो है इस गाड़ी का सस्पेंशन। मानो ना मानो one of the best suspension suspension that you will get with this price point. भाई गड्ढे हों, स्पीड ब्रेकर हों, कहाँ कहाँ नहीं घुसेड़ी होगी मैंने गाड़ी, और इतना छोटे छोटे तरीके से वो झटका फील करवाती है ना, इजीली बेस्ट सस्पेंशन मैंने देखे हैं इस गाड़ी में अभी तक। आप किसी भी ओनर से पूछ लो, वो चाहे दस कंप्लेन कर दे, बस सस्पेंशन की बिल्कुल कंप्लेन नहीं करेगा, ये मैं आपसे लिख के दे रहा हूँ। जस्ट बिकॉज हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर रहे थे तो मेरे को लगा ये पॉइंट भी ऐड होना चाहिए, एंड ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और बहुत काम की चीज़ होती है। यकीन मानो बहुत बहुत अच्छे सस्पेंशन है इस गाड़ी के, और यू will never feel कि ऐसा कोई बम्प्स में आपको बहुत ज़्यादा झटका है, या अच्छे से ईजिली हैंडल कर लेता है। जितने भी शॉक्स हैं आराम से हैंडल कर लेता है।
इसके बाद एक जो बहुत बड़ा पॉजिटिव है, वो है इसका नाइन अल्फ़ा प्लेटफॉर्म की गाड़ी है, ये अल्ट्रॉस दोनों ही। तो इसमें 90 डिग्री डोर ओपनिंग मिलती है। अब 90 डिग्री डोर ओपनिंग को ना बहुत लोग समझते हैं इंपॉर्टेंट नहीं है। बट चलो आप यंगस्टर हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर जिनके घर में एल्डरली हैं या फिर पेरेंट्स हैं जिनको you know थोड़ा पैरों की परेशानी है या फिर थोड़ी चलने में दिक्कत होती है, उनके लिए गाड़ी में इन एंड आउट इतना ईजी हो जाता है ना, ये मैंने पर्सनली फील किया है, ठीक है। आप किसी को हॉस्पिटल से लेके आ रहे हैं, किसी कारणवश कुछ हो गया है, नहीं हो रहा है, उतरने चढ़ने में हैचबैक्स में दिक्कत होती है, थोड़ा झुकना ही पड़ता है। But because of 90 degree door opening जो इन एंड आउट गाड़ी का इतना ईजी हो जाता है, और चाहे एल्डरली हो, बच्चे हो, आप हो या फिर आपके साथ कोई भी लोग हैं, ईजिली पीछे गेट में आराम से चढ़ सकते हैं, ईजिली उतर सकते हैं because of 90 degree door opening. और ये प्रैक्टिकली बहुत यूजफुल है and 90 degree door opening काफ़ी हद तक काम भी आता है ऐसी छोटी छोटी सिचुएशंस में। तो yes, it's a big positive, 90 degree door opening भी इस कार का काफ़ी अच्छा खासा पॉजिटिव है। एक और पॉजिटिव, मैं दो तीन पॉजिटिव इसमें ही ऐड कर दूंगा because video फिर लंबी हो जाएगी, वो है रोड प्रेजेंस। गाड़ी का अच्छा खासा रोड प्रेजेंस है, अगर आप अच्छे से इसको एसेसरी लगा के चलाते हैं, कलर अच्छा चूप मेंटेन करते हैं, तो आपको बिल्कुल महसूस नहीं होगा कि आप कोई माइक्रो SUV चला रहे हो। नो डाउट गाड़ी का रोड प्रेजेंस अच्छा है, लोग पूछते हैं, देखते हैं, टर्न ओवर गाड़ी, हेड टर्न ओवर गाड़ी बिल्कुल है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। सेकंड चीज़, इसका जो वाइब्रेशंस हैं, this is a shocking thing and it's a very big positive. तीन सिलेंडर इंजन होने के बाद भी इस गाड़ी का जो वाइब्रेशंस है वो आपको गाड़ी में ना के बराबर महसूस होते हैं। अब मैं ये नहीं कहूँगा बिल्कुल नहीं होते, बट ना के बराबर अगर मैं कह रहा हूँ तो समझ लो दस में से नाइन पॉइंट फाइव की रेटिंग इसको ईजिली दे सकते हो, ठीक है। आप काफ़ी वीडियोस देखोगे जहाँ पर लोगों ने वो चीज़ टेस्ट भी करवाई है, आप चाहो तो एक्सप्लोर कर सकते हो यूट्यूब को। बट एज अ यूज़र मैं ये चीज़ बता सकता हूँ, गाड़ी में तीन सिलेंडर होने के बाद भी I don't know ये ऐसा क्यों है, यूजली थ्री सिलेंडर इंजन थोड़े ज़्यादा नॉइजी एंड वाइब्रेशन उनमें ज़्यादा होती है, बट नॉइज़ अभी अलग बात रखते हैं, बट वाइब्रेशन इस गाड़ी में आपको कम से कम महसूस होंगे and this is a good thing, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ जो मैंने और देखी है वो है इसका कैबिन। गाड़ी का जो कैबिन है वो काफ़ी हद तक क्वाइट है, जो कि आपको और इसके राइवल्स में नहीं मिलेगा, ठीक है। Maybe fit and finish, maybe the way they design, but गाड़ी का कैबिन काफ़ी ज़्यादा क्वाइट क्वाइट है as per the prices and the engine offered. So ये भी इसका एक पॉजिटिव्स है, ठीक है। कुछ मैंने आपको पॉजिटिव बता दिए, अभी समय आ गया है कुछ नेगेटिव्स बताने का, तो फटाफट नेगेटिव्स की शुरुआत करते हैं। फटाफट नेगेटिव्स के स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहला जो नेगेटिव है इस गाड़ी का, वो कहो ना कहो एक कड़वा सच है, वो है थ्री सिलेंडर इंजन और उसका रिफाइनमेंट। गाड़ी के इंजन में रिफाइनमेंट की बहुत ज़्यादा कमी है, ठीक है। अब मैं रिफाइनमेंट को किसी भी तरीके से आप कह लो, बट जो रिफाइंड इंजन आपको मारुति की गाड़ियों में मिलेगा या फिर और गाड़ियों में मिलेगा वो इसमें नहीं मिलेगा। अब मैं थ्री सिलेंडर को इसमें ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, थ्री सिलेंडर इंजन होते ही ऐसे हैं, बट थोड़ा सा इंजन रिफाइंड कंपनी कर सकती है या फिर ट्यून अपने हिसाब से कर सकती है as per the need. No doubt गाड़ी उन्होंने एक्सटेम मतलब बहुत अच्छी बनाई, हर चीज़ अच्छी दी है, लोग डिज़ाइन हर चीज़ कर लो, बट थोड़ी सी engine refinement as a owner मुझे इसमें महसूस होती है कि कंपनी को थोड़ी और ट्यूनिंग करके इंजन को you know करना चाहिए था, अगर वो सेम इंजन को यूज़ कर रहे हैं इसी गाड़ी में। बट ठीक है, जो एक नेगेटिव है, है तो यस, वो जो इंजन रिफाइनमेंट है और गाड़ियों में या फोर सिलेंडर में, ठीक है, वो इसमें आप मिस करोगे, ठीक है, एंड वो एक रियलिटी है। So yes, that's a negative for this car.
थर्ड नॉट थर्ड सेकंड है वो है इंजन नॉइस अब मैं इंजन नॉइस को क्यों नेगेटिव में डाल रहा हूँ? देखो, मैंने ये चीज़ पहले भी एक पूरी सेपरेट वीडियो है, उसकी आप चाहो तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। देखो, गाड़ी जब भी चौथे पाँचवें गियर पे होती है, आप अगर एक्सीलेटर को प्रेस करते हो तो इंजन इसका काफ़ी ज़्यादा वोकल हो जाता है। काफ़ी ज़्यादा नहीं आई मीन वोकल हो जाता है तो आपको वो नॉइस सुनाई देती है इवन इंसुलेशन लगने के बाद भी, ठीक है? तो बट येस गाड़ी में थोड़ी सी इंजन नॉइस है और अगर आपने गाने चला रखे हैं, आपके अंदर म्यूज़िक सिस्टम चल रहा है गाड़ी के और नॉइसली आप गाना चलाते हो तो आपको तो एक परसेंट भी महसूस नहीं होगा। बट अगर अगर आप उनमें से हैं जो कम गाने सुनते हैं धीरे धीरे चलाते हैं, आपको आस पड़ोस की आवाज़ें भी सुननी है तो ज़रूर आपको महसूस होगा कि हाँ जब आप एक्सीलेटर प्रेस कर रहे हैं थोड़े ज़्यादा तो गाड़ी हायर गियर्स पर थोड़ी सी इंजन इसका वोकल हो जाता है। एंड ये थोड़ी सी इंजन नॉइस जिसके बारे में आप सुनते हैं, जो बातचीत होती रहती है, ठीक है? सो यस गाड़ी थोड़ी सी इंजन में नॉइस है सो वो एक रियलिटी है, जो पॉजिटिव बताया जा रहा है तो नेगेटिव का जो सच है वो बताया जाएगा। एंड एज अ ओनर मुझे वो फील होता है सो मैंने इस चीज़ को इसमें ऐड कर दिया। तीसरी चीज़ जो मुझे इस गाड़ी का एक नेगेटिव लगा था जब मैंने इसको परचेज़ किया था, वो था इसमें फिट एंड फिनिश का थोड़ा इशू जो मैं हमेशा बताता हूँ। जो उसमें पैनल गैप्स हैं, पीछे भी मेरा जब स्पॉइलर लग रहा था डिग्गी में तो वहाँ पर क्या हो रहा था, जो स्पॉइलर लग रहा था वो बार बार छत से टकरा रहा था बिकॉज़ जो डिग्गी की शेप है वो थोड़ी सी ख़राब बनाई हुई है, बनावट में थोड़ी सी दिक्कत आई और ये चीज़ मुझे बाद में पता चली जब मैंने इंश्योरेंस वगैरह करवा लिया था तो वो रिप्लेस भी नहीं हो सकती थी यूनिट। बट ठीक है that was not a big issue but of course वो एक प्रोडक्ट की कमी है तो उसको एक नेगेटिव में डाला जाएगा। ये आप लोग चेक ज़रूर कीजिएगा प्री डिलीवरी इंस्पेक्शन में कि ये चीज़ें आपकी गाड़ी में है कि नहीं है। ठीक है तो पैनल गैप्स काफ़ी ज़्यादा मेरे को इसमें मतलब लगे थे और थोड़ा सा फिट एंड फिनिश का इशू मुझे इस गाड़ी में लगता है बिकॉज़ ऑफ़ दैट स्पॉइलर और ये एक ऑफ़ कोर्स नेगेटिव है। I don't know ये हर चीज़ इंप्रूव हो जाती है, ये कर भी दी होगी, मैं ये नहीं कह रहा हर गाड़ी में है बट मेरे में महसूस हुआ तो मिले तो वो नेगेटिव ही है, क्योंकि मैं पैसा भी दे रहा हूँ, उसके बाद मुझे प्रोडक्ट में थोड़ी सी कमी मिल रही है तो यार इसमें आप कुछ कर नहीं सकते है ना। एंड येस थोड़ा सा फिट एंड फिनिश का इशू मुझे इस गाड़ी में लगता है सो वो मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ। चौथा जो मुझे थोड़ा नेगेटिव लग रहा है वो I don't know ये विद टाइम ऐसा हो जाता है जो मेरा साइलेंसर है गाड़ी का, मैंने देखा उसमें थोड़ी सी ना रस्टिंग इशू है। अब ये पेंट एंड फिनिश का इशू ले लो या फिर पेंट क्वालिटी का इशू ले लो या फिर ये जो एंटी रस्टिंग कोटिंग ये लोग करते हैं एंटी रस्ट कोटिंग उसका ले लो। बट यस मैं देख रहा था उसमें ना बिकॉज़ साइलेंसर क्या है वो सब वो एक ऐसा एरिया है जो बहुत नीचे है गाड़ी के और वो बार बार अगर कहीं पानी में गिरेगी गाड़ी या फिर पानी के गड्ढे में गिरेगी या फिर पानी पड़ रहा है तो वो सबसे पहले उसी से इंटरेक्ट होता है। तो मे बी उस रीज़न से हो सकता है बट हाँ उसमें थोड़ा सा मुझे ऐसा हल्का हल्का जंग लगना दिखाई दिया। सो येस वो भी इतनी जल्दी एक्सपेक्टेड नहीं था बिकॉज़ गाड़ी को तो अभी छः सात महीने हुए हैं। मैं ये सर्विस सेंटर में दिखाऊंगा, ये बात बोलूँगा, बट मुझे पता है सॉल्यूशन उनके पास एक ही है कि इसका आपको सर एंटी रस्ट कोटिंग करवा लेना चाहिए था, ग्यारह सौ रुपये लगेंगे करवा लो वगैरह वगैरह। बट इतनी जल्दी भी ये सब की उम्मीद नहीं थी, एक हद पर हर गाड़ी में होता है, इसमें अब मेरे में ही थोड़ा सा हो गया तो बट ऑफकोर्स वो एक नेगेटिव है। और अगर आप में से किसी की गाड़ी में भी ये महसूस हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं सजेशन कि आप लोगों ने कैसे उसको किया। I would be thankful to you in that case. So ये भी एक नेगेटिव मुझे इस गाड़ी का लगा। अब जो नेगेटिव की हम बात करेंगे ये थोड़ा इंपॉर्टेंट नेगेटिव हो सकता है काफ़ी लोगों के लिए बिकॉज tata Punch गाड़ी इतनी बढ़िया इतनी बेहतरीन है बट इसमें इंजन ऑप्शंस की बहुत ज़्यादा कमी है। तो आपको एक ही इंजन मिलता है जो थ्रू आउट दो वेरिएंट्स आपको मिलेगा। ट्रांसमिशन में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक मिल जाएगा बट जो इंजन ऑप्शन है वो एक ही है 1.2 लीटर का इंजन ठीक है? सो, इसमें मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि एटलीस्ट एक दो टर्बो ऑप्शन दे देने चाहिए थे। अगर वो भी नहीं देना था तो सीएनजी ऑप्शन में दे देना चाहिए था। I have no idea future plans क्या है। फेस इसका फेस लिफ्ट आएगा या फिर जो भी वेरिएंट आएगा उसमें बहुत चीज़ें इंप्रूव होंगी of course but as such अभी तक नहीं आया है। सो, अभी यस ये भी एक चीज़ है कि गाड़ी के इंजन ऑप्शन हो बिकॉज़ आप इसके राइवल्स देखो ना चाहे निसान को ले लो चाहे आप काइगर को ले लो सब में इंजन ऑप्शन बहुत सारे हैं। टर्बो का इंजन भी आता है और भी ऑप्शन आते हैं फीचर्स कम घटने बढ़ने घटने अलग चीज़ है। बट एटलीस्ट इंजन ऑप्शंस का होना ज़रूरी होता है एंड वो इस गाड़ी में मिसिंग है। तो वो भी एज अ कंज्यूमर इंसान के पास you know missing हो जाता है कि यार मैं इंजन तो मेरे को एक ही मिल रहा है चाहे मैं कोई सा वेरिएंट ले लूँ। तो वो और इंजन ही गाड़ी का दिमाग है जैसे कंप्यूटर का सीपीयू होता है गाड़ी का दिमाग इंजन होता है। तो यस इंजन ऑप्शंस की कमी tata Punch में आपको ज़रूर हल्की हल्की महसूस होगी। और एज अ कस्टमर भी जब आप खरीदने जाएँगे आप सोचेंगे यार इंजन ऑप्शन तो है नहीं तो यस वो भी एक नेगेटिव पार्ट बन जाता है गाड़ी का ज़्यादा इंजन ऑप्शन ना होना। इंजन ऑप्शन ही नहीं है यार ज़्यादा तो छोड़ो एक ही है। एक और मैं आपको बताता हूँ नेगेटिव जो कि एक्चुअली में है ये तो मतलब मैं मैं क्या बहुत सारे ओनर फील करते होंगे। गाड़ी का जो सेकंड टॉप वेरिएंट है जो कि ये मेरे पास अभी है आप देख रहे हैं कमरेज डजल पूरा का पूरा इसमें आपको क्रूज कंट्रोल जैसी हर चीज़ मिल जाती है बट इस गाड़ी में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मिसिंग है जो कि एज अ कस्टमर भी और एज अ सेफ्टी फीचर भी वो है। पीछे जो आप शीशा देख रहे हो उसमें ना तो डिफॉगर का होना ना किसी वाइपर का होना। आई अंडरस्टैंड कि थर्ड बेस मॉडल में वो चीज़ नहीं मिलती है बट ये सेकंड टॉप मॉडल है इसके ऊपर सीधा एक टॉप मॉडल ही आता है। एटलीस्ट इन दो वेरिएंट्स में पीछे का वाइपर होना और एक डिफॉगर की बहुत ज़रूरत होती है। वो एक सेफ्टी फीचर का भी काम करता है और मैं सबसे ज़्यादा उस चीज़ को मिस करता हूँ। आप बताना अगर आपके पास अकम्प्लिस डेजल है तो क्या ये चीज़ आपको भी खलती है कि यार एटलीस्ट डिफॉगर वाइपर तो आप पीछे दे देते? बिकॉज़ वो सेफ्टी फीचर का भी काम करता है, अभी फॉग चल रहा है, इतनी सर्दियाँ हो रही है दिल्ली एनसीआर में, देखो कितना कोहरा हो रहा है हाईवेज पे ट्रैवल है तो बार बार आप साइड में रोक के बस वो साफ़ करते ही जा रहे हो। तो ऐसा एक पीछे वाला यार सबसे ज़्यादा शीशा यही होता है, अभी से ही देखते हो, ज़्यादातर जो पीछे गाड़ी आ रही है, ठीक है। तो अब एक defogger wiper at least second top model में लोगों को देना चाहिए था, बट चलो अब नहीं है तो नहीं है, तो वो भी एक नेगेटिव ही काउंट होता है। यस वो एक चीज़ है। एंड इसके बाद एक जो कमी मुझे लगती है गाड़ी में, अब दो Negatives हैं, उसके बाद मैं वीडियो को एंड कर दूंगा। एक आर्म रेस्ट की कमी होना। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हर मॉडल में दो, बट एटलीस्ट ये सेकंड टॉप मॉडल है, इसके बाद टॉप मॉडल है। अब इसमें हम यूज़ कर रहे हैं वुडन वाला, जो कि हमारा जो हैंड ब्रेक आप देख रहे हैं काफ़ी हद तक ये जो है इसको ब्लॉक कर देता है। तो यार ये भी एक चीज़ है कि एटलीस्ट ऐसा एसेसरी या फिर टॉप मॉडल में चीज़ दे या सेकंड टॉप मॉडल में ये दे देनी चाहिए थी, क्योंकि काम आता है यार। ये आर्म रेस्ट आज के टाइम पे कॉमन चीज़ हो गई है। अंडरस्टैंड बेस मॉडल में नहीं होता, सेकंड मॉडल में नहीं होता, लेकिन यार टॉप मॉडल और सेकंड टॉप मॉडल में तो ऑलमोस्ट हर गाड़ी में अवेलेबल है, इस प्राइस की भी आप ले लो। तो ये एक आर्म रेस्ट की कमी मुझे इस गाड़ी में खलती है, जो कि एक नेगेटिव के लिए मेरे लिए काम करती है। इसके बाद last but not the least, या चलो लीस्ट ही कह लो, ठीक है, या एंड ही करते हैं। यहाँ पर एक टॉप प्राइस जो मॉडल है क्रिएटिव, उसकी प्राइसिंग को लेके थोड़ा सा यार मुझे लगता है कि थोड़ी ज़्यादा हो गई।
नौ लाख तीस से चालीस हज़ार में वो चालीस हज़ार से ऊपर, अब तो और ऊपर जाएगी, बल्कि नौ, साढ़े नौ लाख या दस लाख को छू जाती है। आई अंडरस्टैंड उसमें बहुत सारे ऐसे फीचर आते हैं, जैसे automatic headlamp, automatic wiper, cooled glove box आपको उसमें मिल जाता है, ठीक है, ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है। बट यार वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला गया ऑन रोड के मामले में। और अब जो कॉम्पिटिटर इतना हाई है, जहाँ वेन्यू खड़ी है, ब्रेजा खड़ी है, नेक्सॉन खुद खड़ी है टर्बो इंजन लेके, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यार क्रिएटिव का थोड़ा प्राइसिंग को लेके ऑफकोर्स थोड़ा इशू रहता है, वो प्राइसिंग थोड़ी कम हो जानी चाहिए थी, बट अब ऑफकोर्स प्राइसिंग गिरती नहीं है। उसके बाद यही चीज़ें हैं कुछ जो मैं आपको बता रहा था। देखो नेगेटिव्स गाड़ी के बहुत कम है कंपैरेटिवली पॉजिटिव के। एंडिंग नोट है इसलिए इतनी बातें कर रहा हूँ। गाड़ी फार फार बेटर है अपने नेगेटिव के कंपैरिजन में, as a consumer, as a owner, not consumer, as a customer आपको मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। एंड आप बिल्कुल रिग्रेट नहीं करोगे इसके किसी भी वेरिएंट पे पैसा लगाने पे। ऐसा नहीं है कि क्रिएटिव बिक नहीं रहा है, बहुत बिक रहा है, खूब खरीद रहे हैं लोग। हर चीज़ उसमें जो फीचर्स हैं बहुत ज़्यादा हैं, जो नौ लाख में आपको कोई भी गाड़ी नहीं देगी, ठीक है। बड़े एक्सपेंसिव वाले फीचर्स भी उसमें अच्छे अच्छे हैं। सो गाड़ी एक नंबर है, नेगेटिव्स कम है, पॉजिटिव ज़्यादा है। डिसीजन आपका है, मेरा काम आपको बताना था एज अ कस्टमर। ये भी एक ऑनेस्ट, आप ओनरशिप रिव्यू समझिए इसको एज अ मतलब यूज़र की पॉजिटिव नेगेटिव इस गाड़ी के क्या है, और बहुत हेल्पफुल चीज़ है, डिसीजन लेने से पहले आपके काम आएंगे। So thank you for watching, I hope इस वीडियो ने आपकी हेल्प की हो। Stay tuned, more videos are lined up. अब मैं एक कंपैरिजन लेने वाला हूँ कुछ गाड़ियों का, सो देखते हैं, जल्दी शुरू करते हैं। स्टे ट्यून, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for watching, bye bye.